लंबे समय से Team India से बाहर चल रहे Prithvi Shaw ने जब से डबल सेंचुरी मारी है County cricket में, तब से हर कोई उनका फैन हो गया है, तब से हर कहीं उनकी ही चर्चा हो रही है और होनी भी चाहिए क्योंकि Prithvi Shaw ने काम ही ऐसा कुछ किया है। आपको बता दें कि Prithvi Shaw ने Northamptonshire की तरफ से खेलते हुए somerset के खिलाफ 244 रनों की शानदार पारी खेली और हर तरफ Prithvi Shaw की ही चर्चा हो रही है। और अभी इंडिया में ओडीआई वर्ल्ड कप भी आने वाला है और एशिया कप भी आने वाला है। ऐसे में सिलेक्टर्स Prithvi Shaw को भी कंसिडर कर सकते हैं Team India की स्क्वाड के लिए। इसी बात पे Prithvi Shaw से सवाल जवाब किए गए तो उन्होंने अपनी स्टेटमेंट दी है और अपनी स्टेटमेंट उन्होंने अपने फॉर्म को लेकर ही बोला है और वर्ल्ड कप के बारे में भी बहुत कुछ कहा है और टीम सेलेक्टर्स के बारे में भी बहुत कुछ कहा है। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि Prithvi Shaw ने अपने स्टेटमेंट में क्या कुछ कहा। निश्चित रूप से यहाँ अनुभव हासिल करने के लिए खेल रहा हूँ। मैं इस बारे में नहीं सोच रहा हूँ कि भारतीय सिलेक्टर क्या सोच रहे हैं, लेकिन मैं यहाँ अच्छा समय बिताना चाहता हूँ। Northamptonshire ने मुझे ये मौका दिया, वो मेरा ख्याल रख रहे हैं और मैं इसका आनंद ले रहा हूँ। धूप निकल रही थी, ये भारत के मौसम जैसा ही दिन था, इसलिए ये अच्छा था। मैं किसी भी चीज़ के बारे में नहीं सोच रहा था। आप जानते हो कि जब अंदरूनी किनारा भी मुझे आउट नहीं कर पाता तो मतलब है कि ये मेरा दिन है। आप कभी-कभार भाग्यशाली होते हो, इसलिए ये मेरा दिन था। जब मैंने 150 रन बनाए तो मैंने सोचा कि गेंद की टाइमिंग काफ़ी अच्छी थी और ये बड़ी पारी खेलने का दिन हो सकता है। तो Prithvi Shaw के इस स्टेटमेंट से साफ पता चल रहा है कि अभी वो फिलहाल अपने करियर पे और अपनी गेम पे फोकस करना चाहते हैं। वो ये बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहते कि इंडियन सिलेक्टर्स क्या सोच रहे हैं, उन्हें टीम में रखने का सोच भी रहे हैं या फिर वो नहीं सोच रहे उनके बारे में, उन्हें कंसिडर करेंगे भी वनडे वर्ल्ड कप के लिए या फिर नहीं करेंगे। अभी वो सिर्फ और सिर्फ अपने गेम पे फोकस करना चाहते हैं और यही अच्छा भी एक खिलाड़ी के लिए। इस चीज़ से ये तो पता चल रहा है कि Prithvi Shaw धीरे-धीरे फॉर्म में वापसी कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी अरसा हो गया है उन्हें इंटरनेशनल cricket खेले हुए। बात करें अगर Prithvi Shaw की तो आईपीएल 2023 में वो खेलते हुए नजर आए थे, लेकिन फॉर्म में वो बिल्कुल भी नहीं दिखे थे। इसके पहले भी जब वो इंटरनेशनल cricket खेलते तो भी बहुत काफ़ी ख़राब फॉर्म चल रही थी उनकी और उसके बाद से फिर उन्हें रिप्लेस भी कर दिया गया था। Team India के लिए वो ओपनिंग करते थे और टेस्ट डेब्यू में शतक जड़ दिया था और हर तरफ शतक जड़ते ही सनसनी मचा दी थी। लेकिन उसके बाद से फिर Prithvi Shaw के करियर का डाउनफॉल आया और उसके बाद से फिर वो धीरे-धीरे इंटरनेशनल cricket से गायब होते चले गए और उसके बाद से अब पहली बार वो इंग्लैंड में County cricket खेलते हुए नजर आ रहे हैं और धमाल मचाते हुए भी हमें वो नजर आ रहे हैं। अब देखना होगा कि इंग्लैंड में वो अपनी ये फॉर्म कितने दिन तक बरकरार रख सकते हैं या फिर वो फॉर्म में वापस आ चुके हैं, ये भी देखना होगा। अगर वो फॉर्म में वापसी कर चुके हैं तो टीम सिलेक्टर्स को एक बार उनके लिए भी सोचना चाहिए क्योंकि ओडीआई वर्ल्ड कप आ रहा है। ऐसे में जो ओपनिंग का पेज फंसा हुआ है, वैसे तो कंफर्म है कि शुभमन गिल और रोहित शर्मा ही ओपनिंग करेंगे, लेकिन फिर भी अगर शुभमन गिल फॉर्म में नहीं होते हैं तो Prithvi Shaw के इस फॉर्म को देखते हुए एक बार उन्हें स्क्वाड में शामिल तो करना ही चाहिए। बाकी आपको कैसे लगी Prithvi Shaw की पारी, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।